दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे tiktok के रिलेटेड कुछ अमेजिंग सेटिंग्स जो कि आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं कि वो सेटिंग्स कौन सी हैं तो आप इस वीडियो को पूरा देख सकते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक कर दें और साथ साथ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna.
दोस्तों मेरा नाम है तैमूर और आप देख रहे हैं मेरे YouTube channel DigiMalik। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे tiktok के रिलेटेड कुछ अमेजिंग सेटिंग्स। तो उसके लिए हमें जाना पड़ेगा मोबाइल की स्क्रीन पर। तो चलते हैं फिर मोबाइल की स्क्रीन पर। तो सबसे पहले आपने अपने tiktok को ओपन कर लेना है। tiktok अकाउंट को आपने इसमें लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपने सेटिंग्स पर जाना है। सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पर आप जैसे जाएंगे तो प्राइवेसी का आपको सबसे पहले दूसरा ऑप्शन आपको मिल रहा है प्राइवेसी का। तो उसमें आपको प्राइवेट अकाउंट के नीचे आपको suggest your account to other, तो इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ आपको कॉन्टैक्ट आपको आ रहा है। उसके बाद फेसबुक फ्रेंड्स, उसके आप अगर आप दिखाना चाहते हैं वो दिखा सकते हैं। पीपल विद म्यूचुअल कनेक्शन, इसको भी आप ऑन वगैरह कर सकते हैं। पीपल के हो ओपन और सेंड लिंक्स टू you, ये भी इस तरह की सेटिंग्स, ये भी सेटिंग्स आप कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी से। इसमें जो भी आप सेटिंग्स करना चाहते हैं वो आप ईज़िली कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप नीचे जाएं तो नीचे भी आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा। कमेंट्स आप अगर करना चाहते हैं तो कौन कौन आपको कमेंट्स कर सकता है, कौन कौन आपको कमेंट्स नहीं कर सकता। उसके बाद फिल्टर्स कीवर्ड्स भी आपको मिल जाएंगे। ये देखें, इसको अगर आप ऑन कर दें तो यहाँ अगर आप कीवर्ड्स वो इंटर अगर आप कर सकते हैं जो आपके रिलेटेड आपको वीडियोस आपने नहीं देखनी, उनको आप यहाँ से कीवर्ड्स आप ऐड इसमें कर सकते हैं। तो दूसरी सेटिंग्स के लिए आपको मैनेज अकाउंट, उसके बाद प्राइवेसी, उसके बाद सिक्योरिटी एंड लॉगिन का आपको ऑप्शन मिल रहा है। तो इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो सिक्योरिटी अल्टर्स का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो इस पर भी अगर आप क्लिक कर दें तो आपके सामने सारी आपके सामने सिक्योरिटीज़ की जो सी सेटिंग्स वगैरह हैं वो आपके सामने आ जाएंगी। उसके बाद मैनेज डिवाइस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो जिस इस अकाउंट में, जिस इस डिवाइस में आपके tiktok का अकाउंट लॉगिन है वो आपको यहाँ नज़र आ जाएगा कि किस किस अकाउंट में आपका लॉगिन है। उसके बाद मैनेज ऐप पे परमिशन अगर आप देखें तो यहाँ से आपको किस किस ऐप को आपने परमिशन दी हुई है tiktok के रिलेटेड लिंक। उसके बाद 2 स्टेप वेरिफिकेशन का भी आपको यहाँ से ऑप्शन मिल रहा है, तो इससे भी आप अपने अकाउंट की 2 स्टेप वेरिफिकेशन भी कर सकते हैं SMS के ज़रिए, ईमेल्स के ज़रिए। उसके बाद पासवर्ड आप रख सकते हैं ताकि कोई भी आपके tiktok अकाउंट को हैक करना चाहता है तो आपको फ़ौरन पता चल जाएगा। इसके बाद लास्ट एंड थर्ड सेटिंग्स के लिए आपने चले जाना है। यहाँ आपको ऑप्शन मिल रहा है फैमिली प्रिपेयरिंग का।
तो यहाँ आपको फैमिली के रिलेटेड आपकी यानी कि फैमिलीज एंड फ्रेंड्स के रिलेटेड सेटिंग्स मिल जाएंगी। Keeping TikTok family and friends friendly, तो यहाँ आपके सामने ये देखिए set a limit to your teens watch time। उसके बाद नीचे आपको सारी सेटिंग्स वगैरह आपके सामने नज़र आ रही हैं, ये भी आप देख सकते हैं। Manage your teens privacy and safety settings वगैरह। तो यहाँ से अगर आप कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं तो यहाँ से आप पेरेंट्स के लिए अगर आप सेलेक्ट करना चाहते हैं तो अगर आप टीन के लिए सेट करना चाहते हैं करके आपने सेटिंग नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से आप QR code अपना यानी कि पेरेंट्स अकाउंट्स का वो भी आप स्कैन कर सकते हैं। स्कैन करने के बाद आपका जो उनसे ये वाला अकाउंट है वो भी आपके पेरेंट्स के साथ लिंक हो जाएगा। और जो भी वो पेरेंट्स आपके वॉच वगैरह करते हैं tiktok, उनका अकाउंट उनका है, उसी तरह का आपका भी हो जाएगा।
तो दोस्तों ये थी tiktok के रिलेटेड अमेजिंग सेटिंग्स, और इस तरह की अमेजिंग वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ साथ मेरी वीडियो को भी लाइक कर दें। तो ज़िंदगी रही तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।